अगर आप अपनी बीबी को संतुष्ट नहीं कर पाते आपकी संभोग करने की टाइमिंग बिलकुल कम हो चुकी है आप डालते ही आपका बीर ये जढ़ जाता है या तीन से चार धक्के लगाने पर ही आपका बीर ये निकल जाता है तो आज हम आपके लिए एक ऐसा घरेलू उस्खा लेकर आया हूँ जिसका उपयोग करने से आपकी संभोग करने की टाइमिंग दस गुना बढ़ जाएगी आप लगभग चार से पांच घंटे बिना रुके बिना थोके बीबी की चीखे निकालते रहेंगे ठोक ठोक कर बीबी का सारा पानी जार देंगे खुस कर द तो यह अद्भुत आउसदी आपके बीर्य को गोंध से भी जादा गारहा बनाने की ताकत रखती है विल्कम दोस्तों आपका हमारे नए वीडियो में स्वागत है फ्रेंड अगर आप नामर्दी से जूज रहे हैं नपुन सकता से परिसान हैं सिग्रपतन की समस्या से बिल्कुल ग्रसित हैं डालते ही आपका बीर्य जढ़ जाता है या तीन से चार बार अंदर बाहर करते ही आपका बीर्य निकल जाता है या बीबी के पास पहुचते ही आपका बीर्य जढ़ जाता है आप सिग्रपतन नामर्दी नपुन सकता से परिसान हैं आपकी टाइमिंग संभोग करने की टाइमिंग बिल्कुल कम हो चुकी है तो आज हम आपके लिए गुड और अदरक का उपयोग करके एक ऐसा नुस्खा बताने वाला हूं जिसका उपयोग करने से बीबी की टांगे उठा उठा कर ठोकोगे फार दोगे चीर दोगे बीबी की मसीन तो ध्यान से देख लो और पहचान लो इस अदभुत आउसदी को तो इस अद्भूत औसधी के बारे में जानने से पहले इस से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले ध्यान से देख लो और पहचान लो इस अद्भूत औसधी को यह अदरक है और गुड़ अदरक और गुड़ का उपयोग करके आप अपनी न पुन सकता ना मर्दी सिग्रपतन की समस्या को हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर सकते हैं आपके घर में गुड़ और आपके घर में अदरक बहुत ही आसानी से मिल जाएगा यह हर घर में आपको आसानी से मिल जाने वाला उपयोग करने वाला आवसधी है तो ध्यान से देख लो और पहचान लो जिन लोगों ने बच्पन में गल् खराब हो चुकी है और धात रोग जैसी खतरनाग बीमारी है तो उनके लिए भी हमरित के समान है तो ध्यान से देख लो और पहचान लो सबसे पहले आपको अदरक को सूखा हुआ अदरक आपको सूखा हुआ अदरक लेना है सूखा हुआ अदरक को लेकर घड़ पर ही सूखा दें आपको पचास ग्राम की मातरा में सूखा हुआ अदरक लेना है और उसे कूठ कर पीस कर बिलकुल बारीक तरीके से पाउडर तयार कर ले और आपको लगभग 200 ग्राम की मातरा में आपको गुड लेना है 200 ग्राम की मातरा में गुड और 50 ग्राम की मातरा में अदरक का पाउडर आपको सूखा हुआ लगभग जितना सूखा हुआ गुड हो सके आप चिपचिपा गुड लेने का आप सूखा हुआ गुड ले थोड़ा चिपचिपा रहता है उसे ना ले आपको सूखे हुए गुड को पाउडर कर देना है और उसमें आपको इस 50-200 ग्राम के मातरा में गुड में आपको 50 ग्राम की मातरा में इस अदरक के पाउडर को मिल कर अच्छी तरीके से मिलाएं और किसी काच के बरतन में भर कर रख दें ताकि हवा लगने के बाद वह एक में ही सिमट जाता है तो हवा ना लगने पाए और आपको दोनों टाइम आपको सुबह साम दोनों टाइम खाना खाने के बाद एक चमच खाएं और उपर से 5-6 मिनट आपको एक चमच खाने के बाद चार से पांच मिन तक आपको पानी का सेवन नहीं करना है मात्र एक महिने तक सेवन कर लो आपके अंदर घोडे जैसी संभोग करने की ताकत और सांड जैसी सारीरिक ताकत आ जाएगी तो फ्रेंड्स अगर आपको यह चोटी सी जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले वीडियो को जादा से जादा दोस्तों रिलेटिव में सेयर करे ताकि उनको भी लाभ मिल सके मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए बाई बाई फ्रेंड